शिक्षा की नगरी जिसको Pune कहा जाता है, स्वागत है आपका। भगवान ने मुझे एक छोटा सा काम दिया हुआ है कि ये जो शिक्षा का दीपक है पूरे Pune में फैलाना है, पूरे इंडिया में फैलाना है, पूरे वर्ल्ड में फैलाना है। तो आज 10 बजे कॉल आया, उन्होंने गूगल पे देखा और जो हमारी क्लासेज होती थी पहले, हमने जब क्लासेस स्टार्ट किया था तो engineering डिप्लोमा से स्टार्ट किया था। मैं खुद मैकेनिकल इंजीनियर हूँ और M.Tech भी किया है मैंने मैकेनिकल engineering से। तो हमारा वही क्लासेस था। फिर हमने बाद में मॉडिफाई किया क्लासेज को सिक्स टू ट्वेल्व किया और ये लॉकडाउन के बाद इस पर हम लोग का इंटरेस्ट कम हो गया। तो आज एक बच्चे का कॉल आया, बच्चा क्या मतलब ये भी जॉब भी करते हैं और इनको सब्जेक्ट्स पढ़ना था। कौन सा सब्जेक्ट था?
Engineering thermodynamics.
और आपका नाम क्या है?
विजय हिंगे।
हाँ, तो विजय सर का कॉल आया, इनको engineering thermodynamics पढ़ना था। यहाँ से 10-15 किलोमीटर दूर है, 15 किलोमीटर दूर। मैंने पूछा कि कोई टीचर नहीं मिल रहा है क्या? तो नहीं, कोई ढंग का टीचर नहीं मिल रहा है। तो इसलिए मैं उसी समय मैंने कॉन्फ्रेंस पे लिया सर को, जो हमारे सर हैं, एक्चुअली सर ने मुझे सिखाया हुआ है। तो मैंने उनको कॉल किया कि अभी क्वालिटी के education जो है काफ़ी ख़राब हो गया engineering का, इसलिए हम लोग लिमिटेड सब्जेक्ट्स लेने वाले हैं। और सर को उसी समय बुलाया और बोला कि फिर से हम स्टार्ट करते हैं, जैसे हमने एक engineering classes स्टैब्लिश किया हुआ था, तो फिर से हम लिमिटेड सब्जेक्ट्स का class स्टार्ट कर रहे हैं। तो सर को भी बहुत बहुत धन्यवाद, हमारे टीचर ही है। तो ऐसे शिक्षा का अलग जगाना है और ये छोटा सा भेंट है class की तरफ से, क्योंकि सर शिक्षा का अलग जगा रहे हैं। और आप बताइए सर सब्जेक्ट्स के बारे में।
हाँ, जो सब्जेक्ट्स हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे उसमें तो है second year basic level mechanical engineering का, जिसका आगे एप्लीकेशंस बहुत है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप थर्मोडायनामिक्स देख सकते हो, उसके बाद अप्लाइड थर्मोडायनामिक्स आता है, फ्लूइड मैकेनिक्स आता है, इसी का एप्लीकेशन आगे चल के एयर कंडीशनिंग आता है, और एनर्जी engineering, वेयर हम पावर प्लांट्स की बात करें, ऊर्जा की क्राइसिस बहुत चल रही है इंडिया में, तो एनर्जी engineering भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बन जाता है। तो ये चार सब्जेक्ट्स हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं।
और एक्सपीरियंस के लिए डरना नहीं है, जितना आपका उम्र होगा उससे ज़्यादा सर का एक्सपीरियंस है सब्जेक्ट में। देखिए 26 ईयर, मेरा 30 हुआ है इस साल, तो 26 ईयर एक्सपीरियंस है। तो फिर मिलते हैं हम एक नए क्रांति के साथ। जय हिंद, जय भारत।